Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा शॉर्ट नंबर 103 है और आज का टॉपिक है Gynecology and Midwifery या मिडवाइफरी एंड Gynecology आप कह सकते हैं। ये प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन होंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे ऑल नर्सिंग परीक्षाओं के लिए, सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए। काफ़ी अच्छी तरह से यहाँ पर समझेंगे, वीडियो को ज़्यादा स्किप ना करना यहाँ पर, क्योंकि आपको ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा समझने के लिए, क्योंकि ये ऐसे टर्म्स हैं, इन्हें समझना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इन्हें बहुत घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकती हैं ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के सभी CHO Exams के लिए, ANM GNM staff nurse के एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। UPPCS nursing officer exams के लिए, BSc nursing, post BSc nursing entrance exams के लिए, एमपीएचडब्ल्यू किसी भी स्टेट के लिए हो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Bihar ANM, Bihar CHO, Rajasthan CHO, Army Nursing, CRPF Nursing, BSF Nursing entrance exams, AIIMS nursing, PGI nursing, all state के सभी एनएचएम एग्जाम्स के लिए और जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट की सभी वैकेंसियों के लिए ये समान रूप से उपयोगी डाटा है, क्योंकि ये सभी को समाहित किया जाता है। जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो बीएसएफ हो, आर्मी हो, सीआरपीएफ नर्सिंग हो, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम्स हो, ठीक है। और ये जॉब के लिए इंपॉर्टेंट है आपके लिए, चाहे वो एएनएम हो, CHO हो, UPPCS exams हो, नर्सिंग, सभी के लिए। ओके, क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फर्स्ट पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। थोड़ा सोच समझ के आंसर देना है आपको। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आई आपको यहाँ पर बताना है आईयूडी सम्मिलन की सबसे आम जटिलता है। क्वेश्चन आप इंग्लिश में पढ़ेंगे थोड़ा बहुत समझ जाएंगे। The most common complication of IUD, ठीक है, इंसर्शन is. जब भी आईयूडी को इंसर्ट किया जाता है तो आपको बताना है सबसे मोस्ट कॉमन जो कॉम्प्लिकेशन है, जटिलता है, वो कौन सी है, क्या है इसका राइट आंसर। कमेंट करें जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? ऑप्शन सी ब्लीडिंग, ठीक है, ब्लीडिंग ये आम समस्या है, ब्लीडिंग थोड़ी बहुत होती रहती है, ठीक है, या होती है, इरेगुलर भी होती है। ओके, और कई जगह आंसर को ये लिखा है परफोरेशन, ठीक है, इसे भी मेंशन किया गया है, लेकिन ये आम ज़्यादा होता है, जनरली होता है, ठीक है, तो आप इसे ध्यान रखेंगे। ब्लीडिंग ये क्या है, जनरली है, ज़्यादातर आम है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर मेंशन किया गया दर्दनाक यौन क्रिया को क्या कहा जाता है या क्या कहते हैं। Painful sorry painful sexual activity is called या painful sexual act is called, क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो, according to option you have to select the right answer. इसका जो राइट आंसर होगा कमेंट करके बता सकते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा? पेनफुल सेक्सुअल एक्टिविटी या painful sexual act is called, ये लिखा है डिस्पेरेयूनिया। क्या लिखा है? Dyspareunia. Option C is the right answer. अब आपको पता होगा सेक्स के दौरान, सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान या सेक्स के दौरान आफ्टर या या बिफोर, ठीक है, या ड्यूरिंग द सेक्स के दौरान जो पेन होगा उसे डिस्पेरियूनिया के नाम से जाना जाता है, या बाद में हो या पहले हो या मध्य में हो, ठीक है, ड्यूरिंग द इंटरकोर्स, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, इसे डिस्पेरियूनिया के नाम से जाना जाता है, दर्दनाक यौन क्रिया हिंदी में कहेंगे, ठीक है। लेकिन आप इंग्लिश में ध्यान रखने का प्रयास करेंगे, जो हिंदी मीडियम से है वो भी, ठीक है। पेनफुल सेक्सुअल एक्टिविटी या पेनफुल सेक्सुअल एक्ट, ठीक है, इसके लिए टर्म्स होता है डिस्पेरियूनिया, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखेंगे। यहाँ पर कुछ पॉइंट मेंशन किए गए हैं, आप इसे समझ लें। ये लिखा गया है the medical terms for the painful intercourse is the dyspareunia, ठीक है, defined as the persistent recurrent genital pain that occurs just before, during और आफ्टर द इंटरकोर्स, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो डिस्परयूनिया जो टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है ये इसलिए इस्तेमाल किया जाता है जब भी इंटरकोर्स के दौरान या सेक्स के दौरान, ठीक है, सेक्स के दौरान या सेक्स के पहले या सेक्स के आ, सेक्स के बाद में, ठीक है, अगर दर्द या पेन होता है तो उसके लिए टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे क्या, डिस्पेरेयूनिया इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी को भी ऐसी समस्या आ रही तो वो डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं इसके लिए, ठीक है। अगर किसी भी व्यक्ति को किसी भी को भी ऐसी समस्या आती है वो लोग इस पर डॉक्टर से सलाह। तो उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। और यहाँ पर जो टर्म्स इस्तेमाल किया गया है बहुत से लोग इसे और कुछ समझते हैं, ठीक है। इंटरकोर्स का मतलब कोई डिग्री डिप्लोमा करना नहीं होता, ठीक है। इंटरकोर्स का मतलब होता है सेक्स करना, ठीक है। क्या होता है? सेक्स करना। अच्छे से समझ लो, सेक्स करना होता है। इंटरकोर्स का मतलब कोई डिग्री डिप्लोमा करना नहीं होता, ठीक है। जो पता चला इंटर के बाद जो कोर्स किया जाएगा वो इंटरकोर्स होगा, नहीं भाई, वो इंटरकोर्स नहीं होता। इसका मतलब होता है सेक्स एक्टिविटी, ओके। तो आप इस तरह समझेंगे, सेक्स एक्टिविटी कहा जाता है इसे, ओके। तो समझ गए होंगे, ये टर्म्स थोड़ा टफ है लेकिन ध्यान रखेंगे, ओके। इससे मिलता जुलता एक टर्म्स और लिया गया है, लास्ट में बात करेंगे उसके बारे में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप पढ़ेंगे थ्री, फिर आंसर बताएंगे क्या है राइट आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर थ्री। यहाँ पर पूछा गया है गर्भाशय के बाहर, गर्भाशय के बाहर गर्भाशयी एंडोमेट्रियल ऊतक के असामान्य प्रसार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है आपको बताना है। Abnormal proliferation of uterine endometrial tissue outside the uterus is known as, आपको बताना है किस नाम से जाना जाता है और क्या कहा जाता है। दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर बताएं। ये एक बार बता भी चुका हूँ इस क्वेश्चन के बारे में, एग्जाम्स में जितने लिए सारे पूछे गए क्वेश्चन है इस वर्ड्स के आप बता सकते हैं। ये लिखा है एंडोमेट्रियल टिश्यू का जब असामान्य प्रसार होगा, पूरी ये लिखा है प्रोलिफरेशन का मतलब होता है प्रसार होना, फैलना, ठीक है, तो स्प्रीडिंग होना। इसके लिए जो टर्म्स इस्तेमाल किया जाएगा ऑप्शन डी होगा। क्या ये लिखा है एंडोमेट्रियोसिस, क्या है एंडोमेट्रियोसिस, क्योंकि ये एंडोमेट्रियल ऊतक होते हैं, टिश्यू होते हैं जो यूट्रस में पाए जाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो टर्म्स इस्तेमाल किया जाएगा जब ऊतकों का असामान्य प्रसार होगा, सामान्य नहीं असामान्य, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा ग्रोथिंग करेंगे, ठीक है, ये टिश्यू, तो उसके लिए टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है एंडोमेट्रियोसिस। हिंदी इंग्लिश दोनों में याद रखेंगे। अब देख लें यहाँ पर पॉइंट लिखे गए, इन्हें आप समझ लें, ओके।
यहाँ पर मेंशन किया गया endometriosis. Endometriosis is the condition in which tissue similar to your uterine lining grow outside your uterus and gets stuck to others organs और structures often resulting in pain और द इनफर्टिलिटी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बात क्या कही गई है, इसका मतलब ये है कि जो एंडोमेट्रियस, एंडोमेट्रियल जो टिश्यू होते हैं ना, जब ये क्या करते हैं, मतलब सामान्य से ज़्यादा यूट्राइन लाइन, जो यूट्रस की जो लाइन होती है ना, इसमें क्या होता है, इसमें सामान्य से ज़्यादा प्रसार करते हैं, या यहाँ से हट के जो फैलोपियन ट्यूब वाला पार्ट होता है, यहाँ पर थोड़ा समझने का प्रयास करें। मान लो कि ये यूट्रस है, ठीक है, ये वाला पार्ट क्या है यूट्रस का, तो इसके जो टिश्यू होते हैं ना, एंडोमेट्रियल टिश्यू, ये क्या करते हैं, यहाँ से हट के यहाँ पर आ जाते, इधर आ जाते, या फैलोपियन ट्यूब में आ जाते, या इधर आ जाते, ठीक है, तो इसी को एंडोमेट्रियोसिस कहा जाता है। ठीक है, हो सकता है इधर भी आ जाए, लेफ्ट भी हो सकता है, राइट भी हो सकता है, तो ज़्यादातर वो फैलोपियन ट्यूब की ओर बढ़ जाते हैं, यहाँ पर ओवरी की तरफ आ जाते हैं या इधर बढ़ने का प्रयास करते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये सामान्य से ज़्यादा प्रसार कर लेते हैं, जिसे असामान्य कहेंगे या एबनॉर्मल कहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। तो ये क्या करते हैं, अपनी जगह से बढ़ते और दूसरे आर्गन्स में, यूट्रस के दूसरे जो और भी पार्ट होते ना जेनाइटल, उसमें चिपकने लगते, स्टक हो जाते। जैसे कि यहाँ पर ओवरी होता है, ठीक है, फैलोपियन ट्यूब होता है, इनमें ज़्यादातर ये चिपकने लगते, ठीक है, इसी को एंडोमेट्रियोसिस कहा जाता। तो समझ गए होंगे आप किस तरह बताया गया आपको। और हाँ, एक बात और ध्यान रखेंगे, जब ये बढ़ जाते ना तो इधर जब पहुंच जाते, इसमें क्या कहते हैं, इधर पहुंच जाते ओवरी की तरफ या फैलोपियन ट्यूब में पहुंच जाते ना, तो क्या होता, बहुत पेन करते, बहुत ज़्यादा दर्द होता, बहुत पेन होता, और इसकी वजह से इनफर्टिलिटी भी हो सकता है, मतलब बांझपन। समझ में आई बात? जब इंडोमेट्रियल टिश्यू जब ज़्यादा बढ़ जाएंगे अपनी जगह से और ज़्यादा बढ़ने लगेंगे, हो सकता है ओवरी की तरफ बढ़ जाएं, ठीक है, हो सकता है ओवरी की तरफ बढ़ जाएं या ओवरी में चिपक जाएं या फैलोपियन ट्यूब की तरफ या ट्यूब में आ जाएं, तो इसकी वजह से आपको पेन होगा, पेन होगा और आपको बांझपन भी हो सकता है। समझ रहे हो, बांझपन का मतलब जानते ही होंगे, इनफर्टिलिटी का मतलब है आप जो महिलाएं फीमेल्स होती है वो क्या बच्चे पैदा करने की क्षमता क्या होती है, खत्म हो सकती है, या उन्हें मतलब कम्प्लीटली या इनकम्प्लीटली क्या हो सकता है, उन्हें इनफर्टिलिटी हो सकती है। समझ में आई बात कि मतलब बच्चे को जन्म नहीं दे सकती, ये मतलब होता है इसका। ओके, लेकिन आपको जो क्वेश्चन पूछा गया है इतनी बात तो ज़रूर ध्यान रखेंगे कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता, जो एंडोमेट्रियल टिश्यू होते वो क्या होते, दूसरे आर्गन्स में चिपकने लगते या यूट्रस में, यूट्रस यूट्राइन लाइनिंग में क्या होते, ग्रो होने लगते हैं। ठीक है, यूट्राइन लाइनिंग क्या होता है ये भी बात समझ लो, हो सकता है मन में बात रह रही हो। ठीक है, यूट्राइन लाइनिंग क्या होता है, जैसे कि ये ओवरी है तो ये मान लो कि यूट्रस है, ठीक है, तो इसकी जो ये ये जो लाइन दिख रही है, बाउंड्री दिख रही है, बाउंड्री दिख रही है आपको ना यूट्रस के, ये वाली जो बाउंड्री दिख रही है, तो ये बाउंड्री को कहते हैं लाइनिंग। क्या कहते हैं इसी को यूट्राइन लाइनिंग कहा जाता है। तो वो जो टिश्यू होंगे यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएंगे, इधर चले जाएंगे, इधर चले जाएंगे, इधर भी आ सकते हैं, इधर भी आ सकते हैं। तो ये बाउंड्री की लाइनिंग को यूट्राइन लाइनिंग कहा जाता है, मतलब यूट्रस की लाइन को यूट्राइन लाइन कहेगा। ओके, तो समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आपकी स्क्रीन पर फोर क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़ें फिर आंसर बताएं।
दर्दनाक महामारी को कहा जाता है। Painful menstruation is terms as, आपको बताना है क्या कहा जाता है। कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। देखिए आप क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर पूछा गया दर्दनाक महा सॉरी माहवारी, क्या लिखा है? माहवारी। महा मतलब होता है महीना, वारी मतलब होता है जो आता रहता है, ठीक है, हर महीने आता है, इसे माहवारी कहते हैं, ना कि महामारी कहते हैं, ठीक है। महामारी ना ध्यान रखना ये वाला महामारी, ठीक है। मोस्टली लोग बोल देते हैं जनरली, हो सकता है मैंने भी बोल दिया हो कई बार, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है, आपके लिए मैं बता रहा हूँ। महामारी नहीं होता, इसे कहते हैं एपिडेमिक, मतलब एक बीमारी जो बहुत मतलब लंबे क्षेत्र में फैल गई हो उसे महामारी कहेंगे। और ये लिखा है माहवारी, क्या लिखा? माहवारी। कई जगह बुक में भी गलत है, महामारी लिख दिया है मेंस्ट्रुएशन को, ठीक है। तो आप ध्यान रखें माहवारी, माह मतलब होता है महीना, मंथ, ओके। तो इस तरह ध्यान रखेंगे आप। तो आप देखें यहाँ पर दर्दनाक मेंस्ट्रुएशन को क्या कहा जाता है, पेनफुल मेंस्ट्रुएशन। इसका मतलब यह है कि मेंसेज के दौरान क्या होता है, दर्द होता है, उसे के उसके लिए जो मेडिकल टर्म्स है ये क्या है बताना है आपको। वो टर्म्स कौन से इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या? ऑप्शन डी। ये लिखा है डिसमेनोरिया, क्या लिखा है? डिसमेनोरिया। ये टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है, ये टर्म्स यूज किया जाता है, ठीक है। तो आप यही आंसर बताएंगे, पेनफुल मेंस्ट्रुएशन। ऊपर जो बात कर रहे थे ना क्वेश्चन नंबर शायद टू पे जो बात कर रहे थे, वहाँ पर हमने ये बताया था आपको टू पे, सॉरी क्वेश्चन नंबर जो थ्री पे बताया था मैंने, वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि सेक्स के दौरान जो दर्द होता है, इंटरकोर्स के दौरान, during the intercourse sex when the when when the sexual activities is done, ठीक है। जब भी क्या होता है सेक्सुअल एक्टिविटीज किसी प्रकार की जो की जाती है, डन की जाती है या होती, तो उसके लिए जो दर्द होता है उसके लिए डिस्पेरेयूनिया डिस्पेरेयूनिया इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन सी वाला, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मेंस्ट्रुएशन के लिए इस्तेमाल किया गया है, एमसी के लिए, माहवारी के लिए, माहवारी, ठीक है, पेनफुल मेंसेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए जो टर्म्स होता है वो होता है डिसमेनोरिया। क्या होता है? डिसमेनोरिया। तो समझ गए होंगे, ऊपर था वो सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए था, इंटरकोर्स के लिए था, तो उसके लिए जो दर्द इस्तेमाल होता, मतलब जो टर्म्स इस्तेमाल होता आफ्टर पेन या ड्यूरिंग द सेक्स या आफ्टर द सेक्स या बिफोर द सेक्स, ओके, तो उसे डिस्पेरेन्यूनिया कहते हैं, ओके। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, दोनों टर्म्स दर्द से रिलेटेड है, मेंसेज वाला डिसमेनोरिया लिखा है, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर देख सकते हैं वही टर्म्स डिफाइन किए गए हैं आपके लिए, और भी जो इक्का दुक्का टर्म्स देखे जाते हैं, जो सॉरी सिम्टम्स देखे जाते हैं उन्हें समझ लेते हैं। Many womens have the painful period also called the dysmenorrhoea. बहुत सी महिलाओं में दर्द होता है, सभी को नहीं कहा जा सकता, ठीक है, लेकिन नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट वर्ल्ड में, दुनिया में नब्बे परसेंट महिलाओं को महा माहवारी, ठीक है, मेंसेज के दौरान क्या होता है, पेनफुल होता है, दर्द होता। ये आ, का कितने दिन होता है, लगभग एक से दो दिन कॉमनली होता, कॉमनली ज़्यादातर पाया जाता है, एक से दो दिन तक ये दर्द होता। तो इसके लिए टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है डिसमेनोरिया। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, समझे इसे, the pain is most often menstrual cramps which are the throbbing cramping pain in the your lower abdomen. इसका मतलब ये है कि ये पेट के निचले वाले हिस्से में होता, कहाँ होता ये पेट के लोअर एब्डोमेन में होता, समझ गई। तो आपको पता ही होगा क्रैम्पिंग मतलब ऐठन टाइप होती, बहुत ज़्यादा ऐठन नहीं पता आपको, बहुत ज़्यादा पेट ऐंठने लगता कहते हैं, बहुत दर्द होता है या ऐंठन टाइप होती, ठीक है, क्रैम्पिंग वगैरह होता है इस तरह, ठीक है, क्योंकि उस टाइम क्या होता है, रिलीजिंग होता है मीन्स, ओके। यहाँ पर नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट पॉइंट है, लिखा है you may have also the other symptoms such as the as lower back pain, आपका लोअर बैक पेन हो सकता है, नोजिया भी हो सकता है और डायरिया भी हो सकता है, हेडेक सर दर्द भी कर सकता है, दर्द भी हो सकता है, लेकिन दर्द लोअर बैक, नोजिया मतलब वोमिटिंग जैसी समस्या भी हो सकती है, इसका मतलब ये है, ठीक है, डायरिया वगैरह भी इस तरह के कुछ कंडीशन देखी जाती हैं, तो ठीक है, आपको घबराना नहीं है, ये कॉमन सी कॉमन सी बात है, एक या दो दिन तक जरूर होता है, ये कॉमन है, एक सौ दिन, किसी को तीन दिन, किसी को चार दिन, वो तो बात की बातें हैं, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे जो पेन होता है एक से दो दिन, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर काफ़ी फाइव नंबर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ें, और हाँ इसमें जो भी नाम हम लिए गए हैं, अगर बाय द वे किसी का मैच कर जाए तो इसमें <laughs> लेखक की कोई गलती नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये आपके लिए क्वेश्चन है, सेम टू सेम उठाया गया एग्जाम्स में, लेकिन थोड़ा बहुत चेंजमेंट किया गया इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप फाइव पढ़ेंगे। श्रीमती मंजू ने डॉक्टर से शिकायत की कि उनकी बेटी सुप्रिया सत्रह साल की है, लेकिन सुप्रिया में मासिक धर्म नहीं हुआ है। सुप्रिया पीड़ित है, आपको बताना है सुप्रिया किस चीज़ से पीड़ित है दिए गए ऑप्शन में से। आप इंग्लिश में पढ़ लें। Mister Manju complain to doctors that her daughter Supriya is 17 years old but there is no menstruation in Supriya. Supriya is suffering from, आपको बताना है किससे सफ़र कर रही है, क्या प्रॉब्लम है इसको, ठीक है। ऑप्शन देखें आप, देख लिए ऑप्शन। ऑप्शन देख के आपको बताना है सुप्रिया एक लड़की है, उनकी मम्मी कहती है, एक डॉक्टर से शिकायत करती हैं कि मेरी बेटी को, मेरी बेटी की एज जो है वो सत्रह साल है, ठीक है, लेकिन मेरी बेटी को मेंसेज नहीं होते, एमसी नहीं होती या माहवारी नहीं होती है, ठीक है, कम्प्लीटली अभी तक हुई नहीं है। इसका मतलब ये है कि हुई नहीं है, तो अभी तक हुई नहीं तो वो डॉक्टर से शिकायत करती हैं। तो अब, अब यहाँ पर आपको बताना है कि सुप्रिया किस चीज़ से पीड़ित है दिए गए ऑप्शन में से। बाकी कंडीशन और भी लागू होती हैं, आप यहाँ पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप राइट आंसर बताएंगे। ओके, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ये लिखा है प्राथमिक एमेनोरिया, क्या है प्राइमरी एमेनोरिया कहा जाएगा इसे। जब भी एक पॉइंट ये ध्यान रखेंगे, एक दो पॉइंट हम बात करेंगे यहाँ पर। जब भी कोई भी लड़की होती है, जब भी कोई भी फीमेल से गर्ल्स होती है, अगर उसे 16 साल तक, ठीक है, 15 साल तक, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स में, कंडीशन लगाई जाती है, ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। 15 साल तक, 16 साल तक, इस तरह 17 साल तक, जैसे कि आप क्वेश्चन देख रहे होंगे, ठीक है, अगर किसी भी किसी भी गर्ल्स को मिंसेज नहीं होते हैं, किसी भी गर्ल्स को मिंसेज नहीं होते, तो उसे प्राइमरी एमेनोरिया कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? प्राइमरी एमेनोरिया। अब देखिए सेकेंडरी कब कहा जाता है, ठीक है, सेकेंडरी कब कहा जाता है? सेकेंडरी का मतलब ये होता है उसकी एज पंद्रह भी हो सकती है, सोलह भी हो सकती है, सत्रह भी हो सकती है, अठारह भी हो सकती है, ठीक है, मतलब चौदह भी हो सकती है, ऐसी बात नहीं है। किसी किसी को जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं, किसी किसी को थोड़ा लेट लपेट होता, ठीक है। तो चौदह एज हो सकती है, पंद्रह हो सकती है, सोलह हो सकती है, सत्रह हो सकती है, इतने ही में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। तो इसमें क्या होगा सेकेंडरी वाले में, सेकेंडरी वाले में किसी भी गर्ल्स को मिंसेज हुए वो तीन बार हुए लगातार या छः बार लगातार हुए, ठीक है, या चार बार लगातार हुए, फिर इसके बाद रुक गए, फिर इसके बाद नहीं हो रहे, फिर रुक गए, ठीक है। तीन बार हुए लगातार या चार बार लगातार हुए या छः बार लगातार हुए, फिर नहीं हुए, इसे सेकेंडरी एमेनोरिया कहेंगे। समझ में आई बात? मेंसेज हुए और रुक गए, मेंसेज हुए और रुक गए, इसे सेकेंडरी एमेनोरिया कहेंगे। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे अच्छे से, ठीक है। मेंसेज कंप्लीटली ना हुए, चौदह साल की गर्ल्स है या पंद्रह साल की हो सकता है, एग्जाम्स में पूछ ले, सोलह साल की पूछ सकता है, सत्रह साल भी लिख सकता है एट एट लास्ट पॉइंट, ये लास्ट पॉइंट सत्रह साल भी लिख देता है, जैसे कि मैंने मेंशन किया है और एग्जाम्स में पूछा भी गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरह जब भी क्वेश्चन एग्जाम्स में एज का मतलब तकाजा दिया जाए तो आप समझेंगे कि हाँ ये आंसर प्राइमरी एमेनोरिया होगा जब किसी को मेंसेज हुए ही नहीं। अगर हो के रुक गए तो इसका मतलब सेकेंडरी एमेनोरिया होगा। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे, आज के बाद भूलेंगे नहीं आप ना। यहाँ पर देखें वही पॉइंट मेंशन किए गए हैं, अगर थोड़ा समझना चाहें या देखना चाहें तो देख सकते हैं फिर से आप। Primary amenorrhoea is the absence of the menarche by age sixteen, किसी भी गर्ल्स में या किसी में भी, ठीक है, आ, अगर उसको उसमें क्या है मिनार्की एब्सेंट है, ठीक है, एब्सेंस है या एब्सेंट है, ठीक है, अनुपस्थित है सोलह साल की उम्र के उम्र तक, ठीक है, तो उसके लिए टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है primary amenorrhoea. Primary amenorrhoea is the defined as failure to the reach menarche by the age sixteen when the development of the secondary sexual characteristic is evident. इसका मतलब ये है कि सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक तो दिखते हैं, होते हैं, ठीक है, लेकिन क्या है उससे मिनसेज नहीं होते। अब आपको ये माइंड में बात जा रही है कि सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक क्या होते, ये आपको पता ही होगा, आप थोड़ा सर्च करेंगे इसके बारे में जान जाएंगे, ठीक है। जो भी क्या होते हैं बॉडी पार्ट्स होते हैं जो ग्रो होते हैं, ठीक है, आपको पता ही होगा आफ्टर प्यूबर्टी या ड्यूरिंग द प्यूबर्टी, ठीक है, जो भी पार्ट बॉडी में गर्ल्स में क्या होते हैं डेवलप होते, ठीक है, डेवलप होते, ये तो स्पष्ट रूप से है या दिखते या शो होते या डिमॉन्स्ट्रेट होते, इविडेंट है, ठीक है, स्पष्ट रूप से दिखते, लेकिन क्या है मिनसेज नहीं होते, क्या है मिनसेज नहीं होते, ठीक है। इतना सब कुछ होने के बाद secondary secondary sexual characteristic is evident है और डेवलपमेंट में भी है या डेवलप हो चुके हैं या डेवलपमेंट में जारी है, ठीक है, लेकिन फिर भी मिनसेज नहीं होते, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है प्राइमरी एमेनोरिया। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे, ओके। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट वही मेंशन किया गया, secondary amenorrhoea is the cessation of the menses for the length of the at least the three menstrual cycle interval और द सिक्स मंथ, ठीक है, तीन महीने तक या तीन मेंसेज हो गए या तीन के बाद छः महीने तक नहीं हुआ, तो इसी को कहा जाता है सेकेंडरी एमेनोरिया, ओके। तीन मतलब हुए, होने के बाद दो तीन बार हुए, तीन के बाद रुक गए या छः महीने तक हुए नहीं या तीन महीने तक नहीं हुए, तो इसी को कहा जाता है सेकेंडरी एमेनोरिया। तो समझ गए होंगे, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। ना अच्छा लगा हो फिर भी आप लाइक करना, अगर चैनल पे नहीं से सब्सक्राइब करना, क्योंकि लिए आपके लिए काफ़ी बेहतर ये चैनल्स होगा आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके यहीं से फंस जाएंगे, वो यूपी पीसीएस का नर्सिंग एग्जाम्स हो या एएनएम का हो या स्टाफ नर्स का हो या सीएचओ का हो, किसी भी स्टेट का, ठीक है। ये बायलिंगुअल डाटा इसलिए लिया जाता है ताकि आपको समझ में आए ज़्यादा से, ठीक है। थोड़ा मेहनत मेरे ही लिए ज़्यादा हो जाती है क्योंकि हिंदी इंग्लिश दोनों करना पड़ता ना ट्रांसलेशन, ओके।
तो अगर चैनल पे नए से सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि दो, दूसरों तक भी जानकारी पहुंच सके। ओके, तो चलते हैं, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जो लोग हमारे नोट्स परचेज करना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर मेंशन किया जाएगा, वो अपना नाम एड्रेस मेंशन करेंगे और किस स्टेट से हैं और किस डिस्ट्रिक्ट से या बताएंगे और किस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, मैसेज करेंगे और वो लोग नोट्स परचेज कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.